नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं Online Stuff YouTube चैनल और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले Cyber Monday और Black Friday hosting deals and offer के बारे में पिछले साल user के साथ क्या scam हुआ था और इस साल अगर आप ऐसे ही किसी cheap hosting या फिर offer में hosting अगर purchase करने जा रहे हैं तो आपको किन-किन चीजों का ध्यान या पर रखना है यह सारी चीजे आज के इस वीडियो में हम देखने वाले तो इस मैने के 30th November को Cyber Monday है और 27th November को Black Friday आने वाला है तो इन मोखों पर आपको इस साल hosting में बहुत सारे deals और offer या पर मिलने वाले हैं लेकिन उन्हें purchase करते वक्त आपको कुछ चीजों का या पर ध्यान रखना है जैसे पिछले साल users के साथ एक scam हुआ था अब यह जो article है जैसा के आप देख सकते हैं पिछले साल का एक article है Cyber Monday और Black Friday के वक्त ऐसे ही रात तो रात बहुत सारी companies या पर register हो गई और उन्हेंने users को बहुत सारी cheap offers देखे या पर उनसे registration कर वा लिए और वो जो सारी companies है उनकी list भी इस article में दी हुए इन्होंने क्या क्या है जैसे ही इनका user base या पर बढ़ गया तो कुछ दिनों बाद इन्होंने users को एक mail बेजा कि हमें business में हम कोई problem face कर रहे तो हम जो है अमारी service या पर continue नहीं कर सकते और आपको दो दिन का वक्त दिया जाता है आपका जो भी data है उसका आप backup ले लिजे इन्होंने users को one year plan के साथ इतने अच्छे और cheap offers दिये थे कि users ने या पर बहुत सारी hosting purchase कर ली और ये जो mail मिला है users को अलग-अलग company से इस mail का जो content है 98% जो content है वे पूरा same है जैसा कि आप इस article में देख सकते सिर्फ इन्होंने क्या किया था ये जो अलग-अलग company है इनका logo या पर change था सिर्फ mail में बाकी mail का जो content था वो पूरे क्या पूरा या पर same था इस article का link में आपको description में दे दूँगा वासे आप इसे पढ़ सकते हैं और कई बार ये companies जो है वो one year plan के साथ ऐसे offers देती है जिससे की user जो है वो one year का plan ही या पर purchase करें लेकिन अगर आप इस साल ऐसे किसी अंजान hosting provider company से hosting अगर purchase करने जा रहे तो आपको किन चीजों का ध्यान दखना यह अब हम देख लेते हैं अगर आप ऐसी hosting register करने जा रहे तो सबसे पहले आप जहाँ से भी hosting purchase कर रहे उस company के आपको थोड़ी research कर लेनी है लगबग company आपसे 2-3 साल पूरा नी होनी चाहिए तब आप उस hosting provider से service purchase कर सकते और अगर आप उस company के बारे में आपको ज़्यादा research या फिर कोई information नहीं मिलती है फिर भी अगर आप वहाँ से purchase करना चाहरे तो अगर उनके 1-month plan में कोई offer रहेगा तो सिर्फ 1-month या फिर 3-month का plan purchase करिए उसके बाद आप चाहे तो renew कर सकते और अगर आपको बहुत ही cheap price में मिल रहा है तो वो आपके उपर है अगर आप purchase करना चाहते वन-year plan तो कर लीजे या फिर जो trusted hosting providers होते उनसे आप अपनी hosting purchase करिए अब इनके भी बहुत सारे offer cyber monday और black friday को चलने वाले जैसे host gator है आप इनके जो offers है उनके बारे में आपको कहा से पता चलेगा तो यह जो article है इसका link में नीचे description में दे दूँगा इस article में आपको पूरा information मिल जाएगा hosting provider उसके hosting पे कितने percentage offer है क्या से क्या date सकते इनके offer चलने वाले है और यह आपे जो button रहेगा grab offer इस पे click करके आप directly वो offer को purchase कर सकते यह फिर यह जो discount है इसके नीचे में आपे promo code भी दे दूँगा जैसे मुझे मिलते है यह article पूरा में update कर लूँगा इस article को आप bookmark करके रख लिजे जिससे कि आपको Cyber Monday और Black Friday के आने वाले offers से update रहेंगे यह था आज का short video Cyber Monday और Black Friday के वक्त hosting purchase करते वक्त आपको किन चुजों का ध्यान रखना है इसके उपर अगर आपको आज का यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को like करिएगा share करिएगा और अगर अभी तक आपने चैनल को subscribe नहीं किय अगड़ जो्या कि उथी एम्स अपने यदुखंश माईड़ ने अपजित को अंगश।